नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका सिद्धि योगा में। मैं हूं योगाचार्य तारा दत्त और आज हम लोग करने जा रहे हैं चेहरे की चमक को बढ़ाने के लिए योग का अभ्यास। हमारे चेहरे की चमक हमारे व्यक्तित्व को निखारती है, हमारे अंदर सकारात्मकता को बढ़ती है और औरों की दृष्टि में हमें सकारात्मक दर्शाती है, साथ ही साथ हमारे आत्मविश्वास को बढ़ाती है। तो चलिए करते हैं चेहरे की चमक को बढ़ाने के लिए योग का अभ्यास। हमारी ये पूरी श्रृंखला तीन हिस्सों में बटी हुई है। पहला है सूक्ष्म व्यायाम, दूसरा है आसनों का अभ्यास और तीसरा है हमारा प्राणायाम एवं ध्यान। देखिए दोस्तों, चेहरे की जो चमक है वो सुंदरता से अलग होती है। सुंदरता एक रंग रूप से हम लोग देखते हैं, चमक हमारे अंदर का प्रतिबिंब होता है कि आपका मन कितना सकारात्मक है स्वयं के प्रति, औरों के प्रति। इसके साथ ही आप स्वयं से कितना प्रेम करते हैं, आपके अंदर कितनी दया है, उदारता है, वही चीज आपके चेहरे में दिखलाई देती है। तो यहाँ पर इन्हीं चीजों को ध्यान में रखते हुए इसके तीन हिस्से बटे हुए हैं। सूक्ष्म व्यायाम के द्वारा हम लोग चेहरे की जो वास्तविक जो चमक हमारे मांसपेशियों की सजगता से आती है उसकी ओर हम लोग ध्यान देंगे। उसके बाद हम उन आसनों को का अभ्यास करेंगे जिनके द्वारा हम लोग रक्त के संचार को चेहरे की तरफ बढ़ाएं, साथ ही साथ पाचन के कार्य को बेहतर बनाएं, क्योंकि यदि आपका पेट जो है वो ठीक नहीं रहता है, आप इस तरह का खाना खाते हैं कि जिसके द्वारा आपका पेट सही नहीं रहता है या फिर आमतौर पर आपका पेट सही नहीं रहता है, तो पेट यदि सही होगा तो आपके चेहरे में स्वतः ही चमक बनने लगेगी। तो हम उन अभ्यास को करेंगे जिनसे एक तो आपके चेहरे की तरफ रक्त का संचार बढ़े और आपके पेट में पाचन के कार्य में सुधारता है। तो ये हमारा दूसरा हिस्सा। और जैसे कि मैंने आपको पहले बतलाया कि आपके अंदर जिस तरह का आपका अंदर का जो आपके हृदय की जो छवि होती है, जो आपका व्यक्तित्व जो अंदर है वही आपके चेहरे पे दिखलाई देता है। तो उसके लिए हम लोग प्राणायाम करेंगे जिसके द्वारा मन मस्तिष्क आपका शांत होगा, तरह तरह की खराब चीज़ों से दूर हट करके सकारात्मक चीज़ों पर लगेगा, तो आपके अंदर से चमक जब बनेगी तो वो चेहरे में दिखलाई देगी। इसके साथ ही हम छोटा सा ध्यान करेंगे और वो भी आपको आपके चेहरे की चमक को बढ़ाने के लिए बहुत ही लाभकर साबित होगा। तो ये एक संपूर्ण श्रृंखला है जो आपको हर तरह से चेहरे की चमक को बढ़ाने के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभप्रद होगी। तो चलिए करते हैं यहाँ से हम अभ्यास की शुरुआत। तो अभ्यास की शुरुआत जो सबसे पहले होगी, चेहरे के अंदर सजगता को, ऊर्जा को बढ़ाने के लिए हम लोग यहाँ पर चेहरे पे हल्का हल्का सा टैपिंग करना शुरू करेंगे। बहुत ही हल्के हल्के अपने हाथों से उंगलियों को बिल्कुल आपने ढीला रखना है और ढीले उंगलियों से आपने इस तरह से अपने पूरे चेहरे पे, गालों पे, माथे पे, नीचे की तरफ नाक के पास आपने टैपिंग करनी है।
बहुत ही हल्के हाथों से आपने करना है। इस तरह की टैपिंग आप तब भी कर सकते हैं जैसे कि आप सुबह उठते हैं या दिन में कभी सोते हैं और आपका चेहरा सोया हुआ सा लगता है और ऐसे में आपको स्कूल जाना है, इंटरव्यू जाना है, ऑफिस जाना है और आप चाह, चाहते हैं कि आपका चेहरा सोया हुआ ना लगे, तो इस तरह की आप टैपिंग करके अपने चेहरे को एकदम से ऊर्जावान बना सकते हैं। बहुत अच्छा अभ्यास होता है ये, करते रहिएगा। बहुत अच्छे। देखिए दोस्तों, ये एक संपूर्ण श्रृंखला है। आप इसका अभ्यास प्रतिदिन मेरे साथ करके, शुरुआत से लेकर अंत तक प्रतिदिन मेरे साथ करके आप इसका पूर्ण लाभ प्राप्त कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप, मैंने आपको बतला दिया आप स्वयं से करेंगे। आप चाहें तो पूरी वीडियो को चला करके इसके साथ में मेरे साथ में इस अभ्यास को कर सकते हैं। और हमारा अगला अभ्यास है हमारे सिर से जुड़ा हुआ। तो यहाँ पर क्या करना है दोस्तों, आपको आपने अपने आईब्रोज को, हमारी जो भौहें हैं, इनको ऊपर को उठाना इस तरह से। और जब आप भौहों को उठाओगे, इसके साथ ही आपके जो सिर के ऊपर की जो मांसपेशी हैं, जो आपकी त्वचा है, ये भी आगे पीछे हिलेगी। तो ये आपका स्कल मूवमेंट जिसे हम कहते हैं, वो यहाँ पर आपका होगा। मेरी तरह कुछ लोगों के कान भी आगे पीछे हल्के से हिलेंगे इस अभ्यास को करते वक्त। तो जितना हो सकता है आईब्रोज को ऊपर को लिफ्ट करेंगे और उसके बाद धीरे से ढीला छोड़ देंगे, फिर लिफ्ट करेंगे और धीरा ढीला छोड़ देंगे। तो इस तरह से अभ्यास को करते रहिए। लगभग 10-12 बार, 15 बार तक आप इस अभ्यास को कर सकते हैं। बहुत अच्छे। अगले अभ्यास की ओर बढ़ते हैं। अगले अभ्यास में आपने अपने दोनों आईब्रोज को लिफ्ट करना है ऊपर की तरफ, साथ ही साथ आंखों को भी ऊपर की तरफ लेके जाना है। ऊपर की तरफ को देखेंगे, ऊपर की तरफ आपने देखते रहना है और धीरे से अपनी पलकों को बंद करना। आंखें आपकी धीरे से बंद होंगी। देखना, आंख बंद करने के बाद भी आपकी आंखों की जो पुतलियां हैं वो ऊपर को देखने का प्रयास कर रही हैं। तो इस तरह से बना के रखना है अपनी स्थिति को और फिर धीरे से आंखों को खोल लेना है। फिर आंखों को बंद करेंगे और धीरे से आंखों को खोल लेंगे। इसी अभ्यास को दोहराते रहेंगे। आंखों को बंद करें, आंखों को खोल लें, आंखों को बंद करें, आंखों को खोल लें। अपनी आईब्रोज को उठा के रखना है, आंखों को बंद करें, भौं को उठा के रखना है, आंखों को खोल लें। फिर से आंखों को बंद करें, आंखों को खोल लें, आंखों को बंद करें, आंखों को खोल लें। बहुत अच्छे। आंखों को बंद करें, आंखों को खोल लें, आंखों को बंद करें, आंखों को खोल लें, आंखों को बंद करें, खोल लें, बंद करेंगे और खोल लेंगे। आंखों को अच्छे से बंद कर लें। आराम पूर्वक लंबा धीमा गहरा श्वास लें, आराम पूर्वक लंबा धीमा गहरा श्वास छोड़ें। अब अपनी उंगलियों के आगे वाले हिस्से से हल्के हल्के अपने आंख के ऊपर मसाज देंगे। इस तरह से आपने आंखों के ऊपर हल्की हल्की सी मालिश करनी है, बहुत ही धीमे धीमे करना है, बहुत नाजुकता के साथ आंखों के ऊपर हल्की हल्की सी मालिश करनी है। अब धीरे से आंखों को खोल लेंगे। हमारा अगला अभ्यास, इसके लिए आपने अपनी आगे की जो दो उंगलियां हैं, पहली और दूसरी उंगली, इनको अपने भौं के ऊपर पे रखना है और भौं को हल्का सा नीचे को दबाना है। आपने कोशिश करना है यहाँ से भौं को ऊपर उठाने की। भौहें आपके ऊपर उठ रही हैं और आप अपने हाथों की उंगलियों से भौं को नीचे की तरफ दबा रहे हैं। तो यहाँ से धीरे से आपने ऊपर को उठाएंगे भौं को और उंगलियों से इसे नीचे को दबा के रखेंगे और रुकेंगे। एक दो सेकंड रुकने के बाद फिर से पूरा उंगलियों को ढीला छोड़ दें, भौं को ढीला करके नीचे को ले आए वापस। फिर से करेंगे, भौं को ऊपर को उठाएंगे और उंगलियों से इन्हें नीचे को दबाएंगे। अब ढीला छोड़ दें। उंगलियों को चाहें तो आप ढीला छोड़ते वक्त हल्का सा हटा लें। फिर से उंगलियों को रखेंगे और भौं को ऊपर को उठाएंगे और उंगलियों से भौं को नीचे को दबाएंगे। फिर से ढीला छोड़ दें। दोबारा से करेंगे, भौं को ऊपर को उठाएंगे और उंगलियों से भौं को नीचे को दबाएंगे। अब फिर से ढीला छोड़ दें। चलिए फिर से दोबारा से करेंगे, भौं को उठाएं, उंगलियों से इन्हें नीचे को दबाएं। अब वापस से इन्हें ढीला छोड़ दें। एक बार और करेंगे, भौं को उठाएं, उंगलियों से दबाते हुए धीरे से भौं को नीचे की तरफ लाएंगे और भौं को ताकत से ऊपर को उठाने का प्रयास करें। रुकेंगे और अंत में ढीला छोड़ देंगे। बहुत अच्छे। अब धीरे से हाथों को नीचे ले आएं, चेहरे में मुस्कुराहट को बना के रखें। अब यहां से आपने यहां वाले हिस्से पे ध्यान लगाना है। इसके लिए आपने पूरा मुंह को फैलाना है इस तरह से, और फिर धीरे से मुख को बंद कर देंगे, ढीला छोड़ देंगे। यही प्रक्रिया को हम लोग दोहराएंगे लगभग 8 से 10 बार। चलिए दोबारा से करेंगे। पूरा जितना आप मुख को खोल सकते हैं मुख को खोलने का प्रयास करेंगे।
बहुत अच्छे, अब चेहरे को एकदम से ढीला छोड़ दें। आपने ध्यान दिया होगा जब मैं अपने मुख को खोल रहा था तो पूरा जब मैं मुख खोल रहा हूँ, ये वाला जो हमारा हिस्सा है जॉ जिसको हम कहते हैं ये जबड़ा, जब मैं इसको खोल रहा था पूरे मुख को तो ये वाली जो मांसपेशी थी ये भी खिंचती हुई ऊपर को आ जाती है। एक बार ये मैं आपको दिखला देता हूँ। तो इस तरह से आपको जितना हो सकता है मुख को फैलाएंगे और फिर धीरे से ढीला छोड़ देंगे। तो ये अभ्यास आपको 8 से 10 बार करना है। चलिए अगले अभ्यास की ओर बढ़ते हैं। अब यहाँ पर आपने चेहरे में मुस्कान लेके आनी है और होठों को बाहर की तरफ फैलाना है और इसके बाद आपने होठों को आगे की तरफ लेके जाना है। इसे हम लोग काकी मुद्रा कहते हैं कि चोंच के समान होठों को आगे लेके आ जाएं, फिर फैलाएं, मुस्कान लेके आए, चेहरे में बड़ी सी स्माइल लेके आए और फिर आगे ले जाएं। अब इसी प्रक्रिया को दोहराते रहेंगे। बहुत अच्छे, इस अभ्यास को भी आप 8 से 10 बार कर सकते हैं। इसके बाद आपने मुख को खोल करके मुस्कान लेके आनी है, यानी कि इस तरह से दांत आपके पास में आएंगे एक दूसरे के और होंठ आपके पूरे खुलेंगे। होठों के साथ साथ आपका ये वाला जो हिस्सा है गर्दन के पास का, चेहरे का निचला हिस्सा, ये पूरा खिंचता हुआ चला जाएगा। यहाँ पर आपके गालों में भी खिंचाव आपको महसूस होगा। और फिर से ढीला छोड़ दें, पूरा चेहरे की मांसपेशी को ढीला छोड़ दें। तो इसी अभ्यास को हम लोग साथ में 8 से 10 बार दोहराएंगे। चलिए करेंगे अभ्यास को शुरू। बहुत अच्छे, अब चेहरे को बिल्कुल ढीला छोड़ दें। हमारा अगला अभ्यास है जुगाली। जुगाली शब्द हम लोग हम गायों को, भैंसों को देख करके हम इस शब्द को प्रयोग में लेके आते हैं। जब गाय चारा खाती हैं तो चारे को जब वो मुख में रखती हैं तो उसको चबाने के लिए वो मुख को एक दिशा में घुमाती हैं।
तो इस तरह से आपको जुगाली करनी है। एक दिशा की ओर हम लोग कुछ समय जुगाली करेंगे लगभग 8 से 10 बार, और फिर हम यही जुगाली दूसरी तरफ से अपने नीचे वाला जो हिस्सा हमारा जबड़ा जो जॉ है इसको हम दूसरी तरफ से घुमाते हुए करेंगे। तो चलिए करते हैं साथ में शुरू। 8 से 10 बार होने के बाद अब इसे विपरीत दिशा में घुमाएं। बहुत अच्छे। अब चेहरे को बिल्कुल एकदम से ढीला छोड़ दें। यदि आपके चेहरे की मांसपेशी बहुत ज़्यादा थक गई है, क्योंकि शुरुआत में हो सकता है आप में से कुछ लोगों को ऐसा महसूस हो कि चेहरे की मांसपेशी आपकी थोड़ा सा थक गई है, तो ऐसे में आप वापस से इस तरह की टैपिंग कर सकते हैं अपने चेहरे पे, जिससे थोड़ा सा आपके चेहरे की मांसपेशी को आराम मिलेगा। चलिए यहाँ पर मैं लेके चलता हूँ आपको अगले अभ्यास की ओर। इसके लिए आपको अपने मुख को गुब्बारे की तरह फुलाना है। तो अपने मुख में हवा भरें और फुलाएं, फिर हवा को बाहर छोड़ दें और फिर हवा अंदर लेकर के नाक के द्वारा आपने अंदर लेनी है और मुख को फैलाना है, ढीला छोड़ दें। अब यही अभ्यास को हम लोग लगभग 8 से 10 बार दोहराएंगे साथ में। चलिए करेंगे। यदि आपके मुंह से होठों की तरफ से हवा बाहर को आ जा रही है तो आपने ये दो उंगली को अपने होठों के ऊपर रख लेना है ताकि हवा आपकी बाहर ना आए। हवा को बाहर निकाल दें। हवा को जब आप बाहर निकाल रहे हैं, चाहे आप नाक से या फिर मुंह से बाहर निकाल दें। दोबारा से नाक से आपने हवा भरनी है। बहुत अच्छे। अब अंत में हवा को अपने एक गाल से दूसरे गाल, दूसरे गाल से फिर उसी गाल पे इस तरह से घुमाना है 2-3 बार।
और हवा बची हुई जो हवा है उसे बाहर निकाल देना है। चेहरे की मांसपेशी को ढीला छोड़ दें, आंखों को बंद करें और आप अपने हाथों से बहुत धीरे धीरे आपने पूरे चेहरे पे मसाज देनी है। इसमें क्या करना है, आपने अपने हाथ से चेहरे को इस तरह से पकड़ के हल्का हल्का सा खींचना है, जैसे गालों को हल्का सा बहुत ही नाजुकता के साथ में आपने ऐसे पकड़ के बहुत ताकत से नहीं खींचना, बहुत ही नाजुकता के साथ में आपने अपनी मांसपेशी को, अपने गालों को हल्का हल्का सा पकड़ना है और पकड़ के धीरे धीरे उसमें छोड़ देना है। इस तरह से आपने एक अच्छी सी मसाज पूरे चेहरे में देनी है। अब यहाँ पर ठोड़ी के नीचे पे जॉ लाइन पे हम लोग यहाँ पर मसाज दे रहे हैं, अच्छी सी मसाज यहाँ पर देंगे। गालों की तरफ अच्छे से करेंगे, आंखों के नीचे पे बहुत ही सौम्यता से, बहुत ही नाजुकता से, कान के पास में। अब यहाँ से माथे की तरफ चलेंगे तो धीरे धीरे अपने हाथों को माथे की तरफ ले जाएं। हम लोग आंख के पास पे मसाज करेंगे, जो हमारी ये आईब्रोज हैं, भवें, इनको इस तरह से मसाज देंगे। बहुत ही प्यार से आपने मसाज देनी है। नीचे की तरफ से आपका अंगूठा आएगा। देखिए इस तरह से जो सूक्ष्म व्यायाम आपने किए हैं ये दर्शाते हैं कि आप स्वयं के प्रति कितने सजग हैं, कितने जागरूक हैं, स्वयं को कितना प्रेम करते हैं कि समय निकाल करके आप इस अभ्यास को, इस पूरी श्रृंखला को मेरे साथ में कर रहे हैं। स्वयं के साथ ये जुड़ाव होना जीवन में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यदि आपका स्वयं से जुड़ाव अच्छे से नहीं है तो ये जुड़ाव आपका परिवार में या आसपास किसी के साथ भी ठीक से कभी भी नहीं हो पाता है। तो इसीलिए खुद से जुड़ना हमेशा सीखें। आंखों के नीचे पे भी हल्का हल्का सा दोबारा से एक बारी और कर लें। बहुत अच्छे। अब हाथों को धीरे से नीचे ले आएंगे और धीरे धीरे अपनी आंखों को खोल लेंगे। तो ये थे हमारे चेहरे से जुड़े हुए सूक्ष्म व्यायाम। अब हम लोग हमारे अगले पड़ाव की तरफ बढ़ने वाले हैं, जिसमें हम लोग आसनों के अभ्यास को करेंगे। जैसे कि मैंने आपको पहले बतलाया कि हम उन आसनों के अभ्यास को करने जा रहे हैं जिनसे आपके चेहरे की तरफ रक्त के संचार की वृद्धि होगी। तो चेहरे की तरफ यदि आपका खून, आपका रक्त बढ़ने लगेगा तो चेहरे पे ऑक्सीजन की मात्रा जब आएगी, पोषक तत्व आएंगे, तो चेहरे में निखार स्वयं से आने लगेगा और छोटे-मोटे आपको दाग, धब्बे, झाइयाँ इत्यादि समस्याएं आपकी यूं ही दूर हो जाएंगी। साथ ही साथ मन मस्तिष्क भी आपका शांत बना रहेगा, एकाग्रता आपकी बनी रहेगी और पाचन की प्रणाली भी आपकी बेहतर होगी। हम उन आसनों का भी अभ्यास यहाँ पे करेंगे। तो चलिए करते हैं आसनों के अभ्यास की शुरुआत। हमारा सबसे पहला आसन है उत्तानासन। उत्तानासन की स्थिति के लिए आपको खड़े हो जाना है।
पैरों को कूल्हे के समानांतर पे खोल करके खड़े हो जाएं, हाथों को कमर पे रख लें। फिर यहाँ से धीरे से आपने आगे की तरफ को झुकना है। घुटनों को हल्का सा मोड़ लें झुकते वक्त और धीरे धीरे आगे की तरफ झुकें। इसके बाद अपने हाथों को नीचे की तरफ लेके जाएं एक एक करके। अपने हाथ, कंधे, सिर और गर्दन को एकदम से ढीला रखें। किसी भी तरह की सक्रियता आपके हाथ, कंधे, सिर, गर्दन की तरफ नहीं आएगी। घुटनों को आप यहाँ पर मोड़ के रख सकते हैं ताकि पीठ की तरफ से किसी भी तरह का दबाव आपको ना लगे। यदि आपसे हो सके तो घुटनों को सीधा करके भी इस आसन पे रुक सकते हैं। तो जो भी स्थिति आपके लिए आसान बन पड़े उस स्थिति में आकर के रुके। जितना भी आप आराम पूर्वक नीचे झुक सकते हैं झुके। कुछ क्षण यहाँ पे रुकेंगे। ये आसन आपके पाचन प्रणाली को सुधारेगा, रक्त के संचार को आपके चेहरे और सिर की तरफ बढ़ाएगा, साथ ही साथ मन मस्तिष्क को शांत रखेगा, सकारात्मकता को आपके अंदर बढ़ाएगा। अब यहाँ पर कुछ क्षण रुकने के बाद धीरे-धीरे अपने सिर को आपने उठाना है और घुटनों को थोड़ा सा और मोड़ लें ताकि आप अपने हाथ को योग मैट पर रख सकें। यदि आपके पास योग मैट नहीं है तो दरी इत्यादि भी बिछा के कर सकते हैं। हाथों को खोलने के बाद आपने पैरों को यहाँ से पीछे की तरफ लेके जाना। तो ये स्थिति है हमारी अधोमुख श्वानासन की, जिसमें आपके हाथ जो हैं वो कंधे के समानांतर से थोड़ा सा ज़्यादा खुले हैं और पैर आपके कूल्हे के समानांतर पे खुले, यानी कि हिप विद डिस्टेंस अपार्ट है। तो इस तरह से स्थिति को बनाना है। फिर हथेलियों से दबाव बनाएं और शरीर को पैरों की तरफ लेके जाएं, यानी कि जो शरीर का वजन है वो आपके पैरों की तरफ खिसकता हुआ चला जाएगा। ऐसा नहीं है कि हथेली पे ही पूरा वजन आपको डाल के रखना है, अपने पैरों की तरफ शरीर के वजन को लेके जाएं। ये स्थिति है हमारी अधोमुख श्वानासन की। स्थिति को बनाए रखें, कुछ क्षण यहाँ पे रुकेंगे। ये स्थिति में भी आपका जो पाचन प्रणाली है उसको ये बेहतर बनाएगा, मन मस्तिष्क को शांत रखेगा। पहले आसन की तरह ही इसका भी लाभ यहाँ पर देखने के लिए मिलता है। साथ ही साथ बहुत अच्छा सा खिंचाव आपके शरीर के आगे वाले हिस्से और पीछे वाले हिस्से पे ये लेके आता है, जिससे शरीर में सकारात्मकता बढ़ती है और ऊर्जा का संचार बढ़ने लगता है, आत्मविश्वास आपका बढ़ेगा। कुछ क्षण यहाँ पर रुकने के बाद हम लोग अगले आसन की तैयारी की तरफ बढ़ेंगे। हम लोगों को पीठ के बल लेटना है, तो धीरे-धीरे घुटनों को नीचे ले आए और अपने शरीर स्थिति के अनुसार पीठ के बल आपने लेट जाना है। हमारा अगला आसन है सर्वांगासन। इसकी दो स्थितियां हैं।
एक है अर्ध सर्वांगासन, एक है पूर्ण। अर्ध सर्वांगासन हम लोग इसे विपरीत करने भी कहते हैं। तो जो लोग पूर्ण नहीं कर सकते हैं वो लोग अर्ध स्थिति करेंगे। एक बार आप मेरे को अच्छे से देख करके स्थिति को समझ लें, आसन को जान लें और फिर उसके बाद आप मेरे साथ इस आसन को दोहरा सकते हैं। तो स्थिति के लिए हम लोग पीठ के बल लेट जाते हैं, घुटने मुड़े रहते हैं, हाथ शरीर के बगल में, हथेलियां नीचे। यहाँ से श्वास को भरते हुए पैरों को ऊपर लेके जाते हैं। इस तरह से हम लोग पैरों को ऊपर लेके जाते हैं कि घुटने मुड़े रहते हैं। यहाँ पर बहुत सारे लोग ऐसे भी होंगे कि जो अपने पैरों को मेरी तरह ऊपर नहीं उठा सकते हैं। तो ऐसे लोगों को क्या करना है, अपने पैरों को अपनी दीवार पर रखना है। इस तरह से आप दीवार के पास पे लेट जाएं और पैरों को दीवार के ऊपर पे रख लें। फिर यहाँ से धीरे-धीरे पैरों को ऊपर लेके जाएं और आसन की स्थिति में आगे आप बढ़ सकते हैं। तो ये आपके लिए आसान अवस्था बन पड़ेगी। मैं आपको आगे की अवस्था दिखला देता हूँ। तो यहाँ से पैर जब आपके ऊपर आ जाएं, आपको उंगलियों को बांधने का प्रयास करना है और हाथों को खींचेंगे। यदि उंगली नहीं बच सकती है तो कोई दिक्कत नहीं, आपने सिर्फ अपने कमर के नीचे वाले हिस्से पे सहारा देना है। तो यहाँ पर सहारा देने के बाद आपने धीरे-धीरे अपने पैरों को एक-एक करके ऊपर की तरफ उठाना है। इस तरह से जो आपकी स्थिति दिखलाई देगी यह है अर्ध सर्वांगासन की, जिसे हम लोग विपरीत करनी भी कहते हैं। सर्वांगासन की स्थिति में हम लोग हाथों का जो हमारा सहारा है ये थोड़ा सा और नीचे जाता है पीठ के मध्य वाले हिस्से के पास पे, और अंत में जो पूर्ण स्थिति दिखलाई देती है सर्वांगासन की वो कुछ इस तरह की होती है कि पूरा शरीर एकदम से सीधा होता चला जाता है। तो आप चाहें तो अर्ध सर्वांगासन की स्थिति में आकर के रुक जाएं और या फिर पूर्ण सर्वांगासन की स्थिति में आ जाएं। तो यहाँ पर कुछ क्षण आपको आकर के रुकना है। मैं आपको दोबारा से कर लेता हूँ, साथ में हम लोग अभ्यास को दोहराएंगे। तो वापस से आपने अपनी तैयारी को बना लेना। पीठ के बल लेटने के बाद घुटने को मोड़ना है, हाथ आपके शरीर के बगल पर रहेंगे, हथेलियों पर दबाव बनाएंगे, श्वास को भरते हुए पैरों को ऊपर उठाएंगे। इसके बाद यदि आपकी उंगलियां बंध पाती हैं तो आपस में बांधें, कोहनियों को पास-पास फैलाएं और फिर धीरे-धीरे कोहनी को दबाते हुए अपने पीठ के नीचे वाले हिस्से पे सहारा दें। यदि आपका हाथ नीचे पर जा पाता है तो लेके जाएं, नहीं जा पाता है तो आपने कमर के पास पे सहारा देना है और धीरे-धीरे अपने पैरों को एक-एक करके ऊपर को उठाना है। पैरों के पंजों को मिला लें। आधी अवस्था में आपको एड़ी को ऊपर को उठाना होता है और आपके पैरों की उंगलियां आपके चेहरे की तरफ देखेंगी। पूर्ण अवस्था में आपका सहारा पीठ के मध्य पे होता है और पंजों को ऊपर की तरफ को खींचना है। तो कोई भी एक स्थिति चुन लें, स्थिति को बना के रखें, श्वास और प्रश्वास आपका चलता रहे। तो यहाँ भी हम लोग कुछ क्षण आकर के रुकेंगे धीरे धीरे श्वास लेंगे, धीरे धीरे श्वास छोड़ेंगे। इस आसन से मिलने वाले जो लाभ हैं उनको महसूस करेंगे। इस आसन की स्थिति में हमारा संपूर्ण रक्त का जो संचार है वो चेहरे की तरफ, मस्तिष्क की तरफ अच्छे से आने लगता है, जिससे आपके मस्तिष्क का कार्य और चेहरे में रक्त के संचार की वृद्धि होने लगती है। पोषकता आपके चेहरे की मांसपेशियों को मिलने लगती है, जिससे आपके चेहरे की सुंदरता, चमक इत्यादि बढ़ने लगेगी। कुछ क्षण यहाँ पर रुकने के बाद धीरे-धीरे आपको घुटनों को मोड़ना है और धीरे-धीरे आपने कूलों को, पीठ वाले हिस्से को नीचे लेके आना है, फिर पंजे को धीरे से नीचे ले आएंगे। हमारा अगला आसन है मत्स्यासन। मत्स्यासन की स्थिति भी यहीं से ही हमारी शुरुआत होगी। तो आपने अपने मत्स्यासन की स्थिति के लिए पीठ के बल लेटे रहना है और फिर यहाँ से आपने अपनी हथेली को कूलों के नीचे पे लेके जाना है। आपकी हथेली नीचे की तरफ रहेगी और कूलों को अपनी हथेली से सहारा देना है। फिर कोहनी को शरीर के पास पे ला करके चिपका लेना है। पैरों को एक एक करके खोल लें। हथेली पे दबाव बनाएं, कोहनी पे दबाव बनाएं। श्वास को भरते हुए धीरे धीरे सिर को, कंधों को उठाएंगे और पैरों को देखेंगे। फिर यहाँ से कोशिश करें कि कोहनी को और पास पे लेके आएं, एक दूसरे के पास पे कोहनी आएंगी। कंधों को पीछे की तरफ लेके जाएं, हृदय को जितना हो सकता है ऊपर की तरफ उठाएंगे, श्वास भरेंगे, श्वास को छोड़ते हुए धीरे धीरे सिर को पीछे की तरफ लेके जाएंगे। इस स्थिति में बने रहें, मुख को बंद रखें, मुंह खुला नहीं रहेगा आपका, मुंह को बंद करेंगे। आराम पूर्वक श्वास और प्रश्वास चलता रहेगा। ये आसन हमारे अंदर ऊर्जाओं को संतुलित करता है, जिससे मन हमारा शांत रहता है, सकारात्मकता बनी रहती है, हमारे अंदर प्रसन्नता बनी रहती है, चिंता तनाव को ये दूर कर देता है, हार्मोनल इम्बैलेंस को भी ये ठीक करता है। तो कई तरह के विकारों को ये दूर करता है, जिससे चेहरे में जिनका प्रभाव हमें देखने के लिए मिलता है आए दिन, जैसे कि झाइयाँ, मुहासे इत्यादि, उनको ये दूर करने के लिए मदद करता है और चेहरे में चमक लाता है। इसके साथ ही पाचन प्रणाली को भी ये सशक्त बनाता है, पाचन में, डाइजेशन में ये सुधार लाता है। यहाँ पर कुछ क्षण रुकने के बाद धीरे धीरे सिर को हल्का सा ऊपर उठाएं और फिर नीचे जमीन की तरफ लेके जाएं। फिर धीरे से घुटनों को मोड़ लें। अब अपने हाथों को कूलों के नीचे से निकाल लें और घुटनों को मोड़ते हुए हृदय के पास में लाएं। पैरों को आराम से पकड़ लेंगे, लंबा गहरा श्वास लें, आंखों को बंद करें, श्वास को छोड़ते हुए अपने घुटनों को हृदय के पास पे खींचेंगे।
इससे आपकी पीठ को आराम मिलेगा आसन के अभ्यास के बाद। आप धीरे से उठ करके बैठ जाएंगे। अपने शरीर के अनुसार कोई भी स्थिति जो आपके लिए बन पड़ती है, अब धीरे धीरे उठ करके आपको बैठना है। हमारा अगला अभ्यास है प्राणायाम। यहाँ पर हम प्राणायाम का अभ्यास करेंगे। ये जो अभ्यास है ये इसको कहते हैं हम लोग नाड़ी शोधन प्राणायाम। नाड़ी शोधन में हम लोग अनुलोम विलोम का अभ्यास करने जा रहे हैं। इससे प्राण ऊर्जा आपके शरीर में बढ़ने लगेगी, चेहरे की तरफ भी जो हमारी उदान वायु है वो बढ़ने लगेगी। ये जो प्राण है ये अच्छा होने लगेगा, मजबूत होने लगेगा, जिससे आपके चेहरे की तरफ सुंदरता में आपको मदद मिलेगी। साथ ही साथ ये प्राणायाम आपके अंदर सकारात्मकता को बढ़ाता है, मन को साफ, स्वच्छ, निर्मल करता है। तो चलिए अभ्यास को जान लीजिए। तो यहाँ पर हमने एक विशेष मुद्रा हम लोग बनाते हैं, नासिकाग्र मुद्रा, जिसमें हमारे बीच की उंगली दोनों भौहों के मध्य में बीच में रहती है और हम लोग अंगूठे से दाहिनी नाक को यहाँ पर बंद करते हैं। आंखें अभ्यास के दौरान बंद रहती हैं। फिर श्वास को बाईं नाक से लंबा धीमा गहरा लेना होता है। श्वास अंदर आने के बाद आपने दाहिनी नाक से श्वास को बाहर निकालना है। तो आखिरी की दोनों उंगलियों से नाक को बंद कर ले, बाईं तरफ की नाक को, और दाईं नाक से श्वास को बाहर छोड़ें। फिर दाईं नाक से श्वास को अंदर लें और फिर बाईं नाक से श्वास को बाहर छोड़ें। इस तरह से इस प्रक्रिया को हम लोग लगभग चार से छह बार दोहराएंगे। दोबारा से श्वास लें, बाईं नाक से श्वास लेने के बाद दाईं नाक से छोड़ें, फिर दाईं नाक से धीरे से लंबा धीमा गहरा श्वास लें, बाईं नाक से छोड़ें, वापस से बाईं नाक से श्वास लें, दाईं नाक से छोड़ें, दाईं नाक से लें और बाईं नाक से छोड़ें। बहुत अच्छे, दोहराते रहें। बाईं नाक से लें, दाईं नाक से छोड़ें, बाईं नाक से लें, दाईं नाक से छोड़ें, फिर दाईं नाक से लें, बाईं नाक से बाहर छोड़ें। चलिए दो बार और करेंगे। बाईं नाक से लें, दाहिनी नाक से छोड़ें, दाहिनी नाक से लें, बाईं नाक से छोड़ें। अभी आखिरी बार है, जितना लंबा धीमा गहरा श्वास हो सकता है लंबा धीमा गहरा श्वास लें। बाईं नाक से लेंगे, लंबा धीमा गहरा श्वास दाहिनी नाक से छोड़ेंगे, फिर लंबा धीमा गहरा श्वास दाहिनी नाक से लेंगे और लंबा धीमा गहरा श्वास बाईं नाक से छोड़ देंगे। अब धीरे से हाथों को नीचे ले आएं, आंखों को कुछ क्षण बंद करके रखें। अभ्यास के बाद जो प्राणायाम और जो भी हमने आसन किए थे या उससे पहले के जो हमारे सूक्ष्म व्यायाम थे, इनके अभ्यास से मिलने वाले लाभ को अपने चेहरे पे, अपने हृदय पे महसूस करेंगे। महसूस करेंगे कि आपका पूरा शरीर, मन, मस्तिष्क सकारात्मकता से भर गया है, आनंद से भर गया है। इसके बाद अपने दोनों हाथों को नमस्कार की स्थिति पे लेके आएंगे। हथेलियां आपके हृदय के पास पे रहेगी। अपने हृदय में अपने गुरुजनों का ध्यान करेंगे, उनका स्मरण करेंगे, उनकी सकारात्मक ऊर्जा को महसूस करेंगे। इसके बाद अपने हृदय में अपने माता-पिता का ध्यान करेंगे, उनके प्रेम को महसूस करेंगे। अब अपने हृदय में अपने आसपास के लोग, रिश्तेदार, मित्र, सभी लोगों का स्मरण करेंगे। एक एक करके सबके चेहरों को देखें, उनके मुस्कुराते हुए चेहरे को देखें, उनका स्मरण करें, सकारात्मकता को अपने अंदर महसूस करें कि उनकी तरफ से आपके लिए सकारात्मक ऊर्जाएं आ रही हैं, इस तरह से महसूस करें। और अंत में भगवान का ध्यान करेंगे, ईश्वर का ध्यान करेंगे।
ईश्वर की दया, प्रेम, क्षमा, सद्भावना, सभी सकारात्मक गुणों का स्मरण करेंगे, उन्हें महसूस करेंगे। महसूस करेंगे कि ईश्वर हमारे हृदय में ही बसा है, हमारे साथ है हरदम, हमारे अंदर है और उसकी सकारात्मक ऊर्जा हमारे पूरे शरीर में, हमारे मन मस्तिष्क में बह रही है और हमें खुशी दे रही है, आनंद दे रही है, आशा दे रही है। जीवन में चाहे कितनी भी कठिनाई हो कि मैं कभी हार नहीं मानूँगा, नहीं मानूँगी। अपने व्यक्तित्व को कभी मैं गिरने नहीं दूंगी, मैं नहीं गिरने दूंगा। इस तरह का स्मरण अपने अंदर करें। अब इसके बाद सबसे अंत में स्वयं के चेहरे को अपने हृदय में देखने का प्रयास करें। अपनी स्वयं की छवि अपने चेहरे को अपने हृदय में देखें। स्वयं के लिए अपने हृदय में प्रेम महसूस करें, सद्भावना महसूस करें, आनंद महसूस करें, आशा, सकारात्मकता महसूस करें। महसूस करें कि आप ही हैं जो स्वयं के सबसे सच्चे मित्र हैं, सच्चे साथी हैं। हमारे इस जीवन की यात्रा में लोग आते हैं, मिलते हैं, जाते हैं, परंतु हम ही हैं जो हमारे साथ हमारे जन्म से लेकर के मृत्यु तक हमेशा हर क्षण जुड़े रहते हैं। तो स्वयं को इस जीवन के लिए धन्यवाद करेंगे, साथ ही साथ अपने माता-पिता को धन्यवाद करेंगे, ईश्वर को धन्यवाद करेंगे। इस तरह की सकारात्मक सद्भावना अपने हृदय में बना के रखें और चेहरे में मधुर सी मुस्कान को लेके आएंगे। धीरे से सिर को झुकाते हुए सभी को प्रणाम करेंगे, अपने गुरु को, अपने माता-पिता को, अपने रिश्तेदार, भाई बहन, मित्र सभी को धन्यवाद करेंगे जीवन में साथ देने के लिए। ईश्वर को धन्यवाद करेंगे इस जीवन को देने के लिए। और इन सभी सकारात्मक ऊर्जाओं के साथ अब धीरे से अपनी आंखों को खोलेंगे और धीरे-धीरे सिर को उठाएंगे। ये पूरी श्रृंखला का अभ्यास आपने मेरे साथ प्रतिदिन करना है। यदि आपके पास समय ना हो कि आप प्रतिदिन मेरे साथ इस अभ्यास को ना कर पाएं, तो कम से कम कोशिश करें कि 4 से 5 दिन तो जरूर करें। अब हर अभ्यास को अच्छे से समझ लें और समझने के साथ-साथ आप मेरे साथ अभ्यास को दोहराते चले जाएं। कुछ दिन लगेगा कुछ अभ्यास को समझने के लिए, परंतु जैसे-जैसे आप प्रतिदिन मेरे साथ अभ्यास करेंगे तो हर चीज़ आपको अच्छे से समझ में आ जाएगी। तो चलिए करता हूं मैं इस वीडियो की समाप्ति। नमस्कार।